आज मैं बताने वाला हूँ किसी भी बैटरी कितनी देर तक चलेगी किसी भी बैटरी का बैक अप कैसे निकालेंगे देखिए बिजली जाने के बाद घर में जो उपकरन होता है उसको चलाने के लिए हमको बैटरी का जरुवत होता है लेकिन जो बैटरी हम लगाए हुए हैं उसका backup कैसे पता करेंगे कि कितने घंटे तक चलेगा जब भी हम बैटरी खरीदने जाते हैं तो बैटरी के उपर लिखा रहता है AH AH का मतलब होता है MPR hour अब देखिए किसी बैटरी पर लिखा रहेगा 20H, किसी पर होगा 100H, किसी पर 150H, किसी पर 200H AH का मतलब क्या होता है देखिए AH का मतलब होगा MPR hour हलाकि बैटरी का backup इसकी AH value पर ही निर्भर करता है किसी भी बैटरी का backup time निकालने के लिए हमें कुछ बात पहले ही पता होना चाहिए जैसे कि हम बैटरी का cool कितना wattage connect करेंगे मतलब क्या सब जलाएंगे बैटरी के उपर बैटरी का voltage कितना है बैटरी कितने AH की है और बैटरी का efficiency कितनी इस्तेमाल करते हैं हम सब वो सब हमको पता होना चाहिए आप देखिए किसी भी बैटरी का backup का formula क्या होता है बैटरी का फर्मूला घंटा में ये होता है बैटरी का छमता AH में गुना बैटरी का voltage जितना voltage रहेगा 12 volt का तो 12, 24 volt का तो 24 गुना efficiency दक्ष्टा परसेंट में भागा total voltage वीडियो यदि अच्छा लग रहा है तो मैंने चैनल को subscribe, like और दोस्तों के साथ अधिक से अधिक share कीजिएगा और देखिए आगे मैं बता रहा हूँ एक जामपल लेते हैं एक 120H का बैटरी है और उसका voltage है 12 volt नमबर बैटरी एक है यदि दो रहेगा तो आपको दो से गुना करना पड़ेगा efficiency किसी भी बैटरी को आप 100% efficiency नहीं ले सकते है 80% तक ले सकते हैं तो 0.8 हो गया total load जो होता है 250W का इसके ओपर हम देंगे तो आपको कितना घंटा backup देगा वही हम बताएंगे तो देखिए इसमें 250W में 2 पंखा है 75W का 2 है और 3 LED बल्ब है एक smart TV है 6W का अब देखिए backup time निकालेंगे 120 गुना 12 voltage गुना 0.8 divided by 250 पूरा calculation करेंगे तो लगभग 4.60 hours निकलेगा अब देखिए दूसरा बैटरी का backup निकालेंगे 150 AH का बैटरी है 150 गुना 12 voltage गुना 0.8 efficiency है भागा 210 लगभग 6.85 घंटा आता है 150 AH बैटरी 12 बैटरी अब 210 वार्ट का लोड देंगे 210 वार्ट में 2 पंखा रहेगा चाल LED बल रहेगा तो लगभग 7 घंटा के आसपास ये backup देगा आपको जरुत का अनुसार आप AH बैटरी ले सकते हैं कितने AH का बैटरी आपको चाहिए यहाँ पर देखे 200 AH का backup टाइम निकालेंगे तो 200 गुना 12 गुना efficiency 0.8 भागा 210 लगभग 9 घंटा का backup देगा यदि हम लोड कम कर रहे हैं तब 200 AH का बैटरी 12 बैटरी रहेगा 12 बोल्ट पे और 210 वार्ट का लोड देंगे इसमें 2 पंखा रहेगा 4 LED बैटरी रहेगा तो लगभग 9 घंटा का backup देगा तो आपको धियान रखना है कि हमको क्या क्या चलाना है इसके उपर उसके according आपको AH बैटरी खरिबनी है कितने AH की बैटरी लेनी चाहिए आपको वो आपके लोड पे डिपेंड करता है यदि हम कम लोड देंगे वनली हम LED बल्ट जलाएंगे तो और उसका backup देगा तो आपको धियान रखना है तो दोस्तो आज के लिए इतना ही मैं उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा है तो मने चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों के साथ अधिक से अधिक सेयर कीजिए कोई कुस्तन है तो कुमेंट्स कीजिए मैं उसका एंसर जरूर दोगा थैंक्यू बेरी माच